स्वागत है दोस्तों बहुत सारे काम गार्डन में संडे को टाइम में ले तो किये जाते हैं यदि मैं दिखा रही हूँ आपको अपना कलेडियम जिसको अभी कुछ महीने पहले मैंने इसके प्लांट्स डिवाइड किये थे के देखो कितने सारे ये अंदर प्लांट्स अलग लग होotherapते हैं उनको निकालके मैंने इस वले में लगाय था देखो ये सिंगल ही था कितने अच्छी ग्रोथ करी है इस से तो आप भी अगर इस तरह से प्लांट्स अपने आप अंदर बन जाते हैं तो उनको निकाल की अलग करो क्योंकि फ्रेश ग्रोथ जो होती है वह बहुत ही अच्छे पत्ते उसमें होते हैं अिक्स्ट मैं दिखा ही हूँ स्पैडर प्लांट जिसमें यह बहुत सारे बेभी प्लांट्स निकले हुए हैं लेकिन बेबी प्लांट्स मैंने इनके निकाल की अलग ही लगाए हैं जमीन में जमीन में भी देखो ये सब कितने बड़े और खुबसूरत हो गया है अपकोर्स जमीन में लगे हुए प्लांट्स गमले की बजाए ज़्यादा अच्छी करोथ करते हैं हैं यह निमबू का पेड़ इसमें एक किस्थ इसमें इक एक यह आकरी निमबू लगा हुआ हैं बाकी दो सब तोड़ लिया है निखो यह इसको भी आज मैंने निकाली लिया है यह हैं तुलसी के पेड़, तुलसी जी के पेड़ मैंने सारे निकल आके यहां इदर जमीन में लगा दिये थे, कितनी अच्छी ग्रोथ हो रही है, और संडे के इलावा आप किसी भी दिन इनके पत्ते तोड़के अपनी चाय में यूज करो, तो सहत के लिए बहुत फाइदे यह नियोन कलर की स्वीट पोटेटो वाइन है, देखो, यह मैं तकरीबन छे महीने पहले लेके आई थी, छोटी-छोटी कटिंग थी, मैंने यहां सारे निक्चे लगा दी, इत्पे ज्यादा भरके यह सारे में फैल गई हैं, और मैंने इससे बहुत सारे गमले भी तियार क यह फ्रेश ग्रोथ है इसकी जो होती है, वह बहुत ही संदर लगती है, यह प्रोटन भी देखो, कितने अच्छी ग्रोथ कर रहा है, इसकी सब सूखे पत्ते दर दर निकालने पड़ते हैं, तभी इसकी चमकी ले और चटकी ले पत्ते दिखाई देते हैं, देखो, कितना खुबसूरत यह प्लांट है, और यह स्वीट प्रेटर वाइन इस गमले में लगाई थी, यह किस तरह से भर के फैली हुई है, बहुत ही खुबसूरत लगती है, एक इस तरफ भी है, यह देखो, और कुछ खिले हुए, मैक्सिकन पिटूनियाज, वो भी अपनी चटा बिखेर रहे हैं, और यह कटिंग्स कुछ मैंने अलग करी हैं, क्रिजैन्थमों की, इनको भी मैं पिंचिंग कर देती हूँ, सब की, यह मैंने और प्लांट्स बनाया हैं, देखो, इन सब में यह उपर वाले पत्ते की, इनको अभी अलग किया है, पिंचिंग करनी ज़रूरी है, क्योंकि और बहुत सारी ब्रांचिज निकलती हैं, और एक ही यह रेड चमपा का प्लांट लगाया था, यह कटिंग से लगाया हुआ है, इसको कई बार लगाया, लेकिन चला नहीं, तो इस बार मैंने इसको पानी में रखा पहले, कुछ दिन, तो उसके उपर ब्रांचिज, थोड़े ने पत्ते निकलने लग गए, फिर यह कुछ दिन पहले ही मैंने इसको जमीन में लगाया, आप इस तरह से पहले वाटर प्रॉपगेट करके लगाएं, और एक यह मैं आपको रबर प्लांट दिखा रही हूँ, मैंने क्योंकि यह सीधा चला जाता है, मैंने इसकी उपर वाली यहां से पत्तियां दो काड़ दी, इसमें यह बहुत ही खुबसूरत, यह देखो, एक न्यू लीफ यहां से निकली है, तो एक ब्रांच और बन जाएगी, पेड नुमाने ही बनेगा यह, और एक मैंने यह दिवार में यह वाला फॉन दिवार में से निकाल के, मैंने इसको पॉट में लगाई है, देखते हैं कैसी ग्रोफ करती है अभी है, क्योंकि यह प्लांट जादा तर जहां ठंडी जगा होती है, वहां निकलाते हैं दिवारों में, और यह मेरे पास एक बड़े पत्ते वाला मनी प्लांट है, उसमें से निकाल के, मैंने यह कटिंग लगाई थी इसमें, और मेरे को बड़ी इसमें ग्रोफ चुरू कर दिया, तो आप भी अगर आपको मिलता है, वैसे पत्ता बढ़ा करना मुश्किल है, लेकिन अगर बहुती डंडी लेके आप लगाते हैं, तो बहुत खुब सुर्थ ग्रोफ करता है, और इसमें भी मैंने कुछ कटिंग लगाई हैं, यह कनेर की ह और यह फिलोटेंडरन की कटिंग लगाई हैं, सब मैंने इसमें एलोवीरा में पहले इसकी खुब सारी डंडिया मनाके एलोवीरा में डालके यह सब इसमें कटिंग लगा रखी हैं, यह नाग दियों की तो मेरी बहुत खुब सूपती से चल गई हैं, सारी कटिंग और यह स्नीक प्लांट कितने बड़े और खुब ग्रोथ हुई है इसमें इसको निकाल के मैंने बहुत सारे और प्लांट्स बनाए हैं और यह मैं दिखा रही हूँ आपको डेफन वे किया यह काफी बड़े इस तरह से प्लांट हो गए थे इसको मैंने निकाल के कटिंग करके और बहुत सारे प्लांट्स बनाए हैं यह स्टेम बहुत ज्यादा बड़ी हो गी थी तो मैंने इसके बीच में से तींचा टुकड़े करके उनको जमीन में लगा दिया और यह उपर वाला प्लांट मैंने इस इसमें दुबारा से लगा दिया है वह भी चल गया हुए और यह रहे हमारे इकलाते सूरज मुखी जो अभी भी खिल रहे हैं काफी बड़ा प्लांट हो गया था यह तो खिल चुका है और यह खुब सा रिकोलियस और यह पीछे मेरा रेड सिंगोनियम इसकी भी मैंने बहुत सारी कटिंग करके लगाई है यह भी कटिंग से चलने वाला है अब देखो इसकी बैक साइड पर भी बहुत सारी नोड्स हैं और यह देखो इतना पड़ा यह पिंक सिंगोनियम हो गया यह थी मेरी आज की शेरिंग जो कुछ काम आज संदे को किये अगर यह आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब यह लेपर लिली का फ्लार अट्यो